सो वेलकम बैक, कैसे हैं आप सब। अभी हमने लास्ट ट्यूटोरियल में देखा था कि हम क्या हमारे बेसिक टर्म्स होते हैं Boolean algebra के अंदर। सो, अभी हम लोग आगे बढ़ते हैं और देखते हैं different types of connective. Connectives का दूसरा नाम जो होता है वो होता है ऑपरेटर्स। जो हमारे ऑपरेटर्स यूज़ होते हैं Boolean algebra के अंदर, वो उसकी हम लोग बात करेंगे। अगर बात करते हैं ऑपरेटर्स क्या होते हैं, तो इसके पहले हमने देख लिया था ऑपरेटर्स क्या होते हैं। हमारे ऐसे साइन सिंबल्स जो कि कुछ ऑपरेशन परफॉर्म करने के लिए हेल्प करेंगे वो कहलाते हैं हमारे ऑपरेटर्स। तो जो सबसे पहला हमारा जो ऑपरेटर आता है वो आता है आपका नॉट, जिसका दूसरा नाम होता है निगेशन। बात करते हैं हम लोग नॉट की, तो नॉट जो होता है निगेशन होता है, ये सिंगल इनपुट पे, ये सिंगल इनपुट पे क्या करता है, काम करता है। ठीक है, मतलब इसके लिए क्या चाहिए होता है, हमारे पास एक सिंगल वेरिएबल मिनिमम क्या चाहिए होता है, मिनिमम सिंगल वेरिएबल होना चाहिए, तभी ये ऑपरेशन परफॉर्म कर पाएगा। फाइन, अब बात करते हैं मैक्सिमम की। ये मैक्सिमम सिंगल इनपुट पे ही ऑपरेशन परफॉर्म कर पाता है। मतलब सिंपल सी बात है कि नॉट क्या करता है, ये सिंगल वेरिएबल्स के ऊपर, ये क्या करता है आपका सिंगल वेरिएबल्स के ऊपर जब भी कभी ऑपरेशन परफॉर्म कहलाती कर, कर पाते हैं हम लोग नॉट के अंदर। फाइन, अब बात करेंगे इसके साइन सिंबल्स कैसे होते हैं। इसके साइंस जो होते हैं कुछ एक डैश की तरीके से होता है, उसके बाद फिर आपका एक्सक्लेमेशन मार्क भी होता है, साथ ही साथ आपका ये दो अलग अलग आपके ऊपर एक बारी, ये आपके चार अलग तरीके के हमारे साइंस दिए जाते हैं। दो तरीके का इसका, दो इसका नाम होता है, एक निगेशन होता है, नॉट होता है, साथ ही साथ हम इसको इन्वर्टर भी बोल सकते हैं। साथ ही साथ हम इसको क्या बोल सकते हैं, इन्वर्टर बोल सकते हैं। सो फाइन, इतना क्लियर हुआ। अब देखिए करता क्या है, इसको हम एक्सप्रेशन को लिखते कैसे। सपोज एक सिंगल इनपुट ए है, उसके ऊपर हमने क्या लगा दिया, निगेशन लगा दिया। उसके बाद फिर हम लोग इसको कुछ इस तरीके से, से भी लिख सकते हैं, ए बार लिख सकते हैं, कुछ ये कुछ अलग अलग हमारे तरीके होते हैं ए को निगेट करने के लिए, मतलब ए का निगेशन लिखने का, that means आपका नॉट वेरिएबल को नॉट, किसी वेरिएबल के ऊपर नॉट लगाने का। फाइन, ये एक सिंपल सा तरीका है। अब बात करेंगे आउटपुट क्या देता है, ये कैसे ऑपरेशन परफॉर्म करता है। It simply returns the opposite of the input. क्या करता है कि सपोज हमारे पास ए है, ए की प्रैक्टिकली कितनी वैल्यू पॉसिबल है, या तो ज़ीरो या फिर ए की वैल्यू वन। तो ये आउटपुट अगर हमने इसका ए निगेशन लिखा तो ये क्या दे देगा, यहाँ पे वन, यहाँ पे ए निगेशन लिखा तो क्या दे देगा, ज़ीरो दे देगा। फाइन, तो क्लियर हुआ। ये क्या है, simply returns the opposite of the input, जो भी इनपुट होगा उसका ऑपोजिट रिटर्न कर देता है। फाइन, आगे बढ़ते हैं। ये इसका Truth table अगर हम लोग बात करें, Truth table हमने लास्ट ट्यूटोरियल में देखा था क्या होता है, ए है तो ए का कॉम्बिनेशन जीरो और वन बन सकता है, तो ए निगेशन क्या बन सकता है, वन जीरो। ये एक्चुअल में क्या होगी इसकी Truth table. Truth table क्या होती है, truth table. Truth table is nothing but what, maximum possible combination का मैक्सिमम पॉसिबल कॉम्बिनेशन का सेट होता है। Truth table क्या होता है? मैक्सिमम पॉसिबल कॉम्बिनेशन का टेबुलर सेट होता है। टेबल्स के फॉर्म में हम सेट कर देते हैं। फाइन। तो निगेशन क्या होता है क्लियर हुआ, मतलब कोई भी वेरिएबल हो उसकी जो भी वैल्यू होगी उसका ऑपोजिट हमें दे देता है। बात करते हैं दूसरे का। दूसरा हमारा आता है डिसजंक्शन या फिर उसका नाम होता है और। उसका नाम क्या होता है? डिसजंक्शन या फिर और। बात करेंगे और की, तो और क्या होता है आपका प्लस या फिर दूसरा जो आपका साइन होता है वी का, एक प्लस के साइन से और दूसरा वी के साइन से हमारा और रिप्रेजेंट किया जाता है। मतलब हम लिख सकते हैं ए प्लस बी या फिर लिख सकते हैं ए बी, ठीक है, we that is आपका और का साइन आ गया। अब बात कर ले थोड़ा और ब्रीफ में इसके बारे में और डिटेल में हम बात करेंगे इसके लिए। तो और क्या करता है, मिनिमम इसके लिए दो इनपुट्स होने चाहिए, बिना दो इनपुट के ऑपरेशन नहीं परफॉर्म कर पाता है। जैसे वो था कि आपका इसके अंदर एक इनपुट पे ऑपरेशन परफॉर्म कर रहा था, बट इसके अंदर ऐसा पॉसिबल नहीं, मिनिमम दो इनपुट चाहिए ही चाहिए। बात करेंगे मैक्सिमम की, maximum infinite number of input हो सकता है, इसके अंदर कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं होता है कि एक या दो या तीन या चार या पाँच, इन्फिनिट नंबर ऑफ आपके इनपुट्स के ऊपर ऑपरेशन परफॉर्म कर पाता है, ठीक है। और साइन सिंबल्स क्या होते हैं, प्लस होता है और आपका वी के साइन से रिप्रेजेंट किया जाता है। और को हम क्या और कहते हैं, डिसजंक्टिव कहते हैं, डिसजंक्शन बोलते हैं, डिसजंक्टिव बोल सकते हैं। फाइन, आगे हम लोग बात करते हैं इसके ऑपरेशन के ऊपर आउटपुट क्या देता है। आउटपुट के ऊपर बात करें तो रिक्वायर्ड, ये देखिए required minimum two inputs, one of the input argument is true then output will be simply true. बात करें और क्या होता एक्चुअल में है, मैंने कहा ब्लू और ब्लैक, that means दोनों में से अगर आपके पास कोई एक भी रहा तो आप क्या बोल दोगे, ट्रू। मैंने कहा भाई आपके पास ब्लू पेन है और ब्लैक पेन है क्या, और ब्लैक पेन है क्या, मैंने कहा ब्लू पेन और ब्लैक पेन है क्या, that means दोनों में से कोई एक भी अवेलेबल होगा, दोनों में से कोई एक भी आपके पास अवेलेबल होगा तो आप कह दोगे यस सर एक है, ठीक है। मतलब सिंपल सा है कि आपका दोनों में से कोई एक भी अवेलेबल होना चाहिए। तो और उसी तरीके से कुछ काम करता है, रिटर्न करता है true if any of the any of the input is true. कहता है कोई भी इनपुट ट्रू होगा तो हम आउटपुट में क्या देंगे, ट्रू दे देंगे, अनटिल अनलेस, अनटिल अनलेस आपका क्या नहीं है, सारे आपके all the inputs are false, then क्या दे देगा ये, फॉल्स दे देगा, ठीक है। देखते हैं कैसे काम करेगा। ए हो गया zero zero one one, B हो गया जीरो वन जीरो वन। ये Truth table बनाने का तरीका है, मैक्सिमम पॉसिबल आपके जितने भी कॉम्बिनेशन बन सकते हैं इसके बारे में डिटेल में हम आगे पढ़ लेंगे, ठीक है। जिसको नहीं समझ में आ रहा हो मैं आगे बता दूंगा इसको। अभी ए प्लस बी तो जीरो जीरो सारे इनपुट फॉल्स हैं तो आउटपुट फॉल्स। कोई एक इनपुट ट्रू है, हाँ है। कोई एक इनपुट ट्रू है, हाँ है। कोई एक इनपुट ट्रू है, हाँ है। तो ये क्या हो गया आपका, ये Truth table बन गई किसकी, of और gate of two variables. Simple सा इसके अंदर हमने क्या देख लिया यहाँ पे कि भाई अगर कोई भी एक भी इनपुट ट्रू है तो आउटपुट क्या आ जा रहा है हमारा, ट्रू आ जा रहा है। होप सो ये क्लियर हो गया होगा। आगे हम लोग बढ़ते हैं, बात करेंगे कंजंक्शन की। कंजंक्शन जो कि क्या होता है आपका, एंड होता है। कंजंक्शन जो कि एंड होता है। अब एंड किससे रिप्रेजेंट किया जाता है, डॉट से किया जाता है और आपका एक्सपोनेंट के साइन से। दो तरीके होते हैं एंड को रिप्रेजेंट करने के लिए, डॉट और आपका एक्सपोनेंट का साइन, ठीक है। अब करता क्या है, अगर बात करते हैं हम लोग एंड की, तो एंड के साथ भी वही सेम सीन है। मिनिमम टू मिनिमम इसके लिए क्या चाहिए होते हैं, दो इनपुट चाहिए ही चाहिए होते हैं। इसके लिए क्या होते हैं, दो इनपुट्स की रिक्वायरमेंट होती है। फाइन, इतना क्लियर हुआ। अब आगे बढ़ते हैं, maximum it can have what, infinite number of input. Output कैसा देता है, आउटपुट ये सिंगल आउटपुट देता है, ठीक है, एक आउटपुट दे देता है हमें। अब काम क्या कैसे करता है ये देखिए, रिक्वायर मिनिमम टू इनपुट्स, ठीक है। If any of the value is false it results false, it simply means multiplication. कैसे, मैंने कहा पेन एंड पेंसिल, मैंने आपसे पूछा are you having pen and pencil, ठीक है, पेंसिल, तो क्या कहोगे आप, अगर दोनों में से कोई एक भी नहीं है तो आप कह दोगे नो। मतलब सिंपल सा Logical Statement क्या कहता है भाई, दोनों की बात हो रही है, दोनों होना चाहिए, दोनों है तभी कंडीशन ट्रू है, नहीं तो फॉल्स है। तो सिंपल सा ये एंड क्या करता है, if all the inputs are true then true else false. कहता भाई सारे इनपुट्स क्या हैं, ट्रू हैं, तो आप ट्रू रिजल्ट ट्रू दीजिए, नहीं तो फॉल्स दे दीजिए। नहीं समझ आया क्या क्या रहा है कि ए है सपोज और बी है, ए की वैल्यू वन है, बी की वैल्यू वन है, ठीक है, तभी आउटपुट वन आना है। ए की वैल्यू वन, बी की वैल्यू वन, तभी आउटपुट वन आना है। Truth table बना के देख लेते तो ज़्यादा अच्छे समझ में आ जाएगा। एंड का सिंपल सा काम होता है भाई मल्टीप्लीकेशन हो, कैसे अभी आगे समझा देंगे। ए है हमारा, क्या है, ए है, बी है, zero zero one one zero one zero one, तो अभी यहाँ पे क्या बन जाएगा, A dot B. All the inputs are true, no. All the inputs are true, no. All the inputs are true, no. All the inputs are true, yes. तो आउटपुट आपका क्या आ गया, ट्रू आ गया। फाइन, सिंपल सा है। मल्टीप्लीकेशन कैसे हुआ, जीरो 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 दे दिया, zero one zero into one क्या होगा, zero, one into zero zero, one into one one. Simple सा कंसेप्ट है, आप बात समझिए, सिंपल सा कंसेप्ट है। All the inputs are true then true else false दे देगा। फाइन, ये बात किसकी होगी आपकी, एंड की। इतना क्लियर हो गया अच्छे से। अब अगर ये नहीं चीज़ें समझ में आई होंगी तो आगे वाले में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होगी। फाइन, इसको देखने के बाद अब आगे मूव करते हैं। आगे जो हम लोग बात करेंगे, इतना क्लियर हो गया ना अच्छे से, कोई भी दिक्कत हो प्लीज़ नीचे कमेंट कर दीजिए। अब जो हमारे पास दो अलग तरीके के, हमारे पास टू ऑपरेटर्स, दो हमारे ऑपरेटर्स ऐसे आते हैं जो थोड़े से अलग होते हैं, वो एक्चुअल में कंडीशनल ऑपरेटर्स होते हैं। वो कैसे होते हैं, कंडीशनल ऑपरेटर्स होते हैं। दो हमारे आगे आते हैं कंडीशनल ऑपरेटर्स। बात करेंगे कंडीशनल ऑपरेटर्स क्या होते हैं। कंडीशन कुछ बता रहा है। एक्चुअल में कंडीशनल ऑपरेटर में हमारे दो आते हैं, एक आता है इम्प्लीकेशन और एक आता है हमारा, ये पहला हो गया, और दूसरा हमारा आता है इक्विवेलेंस। ठीक है, दो तरीके के होते हैं, आपका इम्प्लीकेशन और दूसरा होता है हमारा इक्विवेलेंस। बात करते हैं, देख लेते हैं यहाँ पे कंडीशनल इम्प्लीकेशन जो होता है उसको हम रिटर्न में क्या मतलब लिखते क्या हैं, जैसे एंड और होता है तो वैसे हम लिखते हैं इफ देन, कंडीशन आ जाती है, इफ अगर ऐसा है तो ऐसा करो, समझ में आ गया होगा शायद। ठीक है, इफ देन कंडीशन आ गई है। फाइन, इसको रिप्रेजेंट हमारा जो साइन होता है कुछ इस तरीके का सिंगल हेड एरो होता है, इधर हम पहला वैल्यू, इधर हम दूसरी वैल्यू को लिखते हैं। ठीक है, अब इसके अंदर जो मेन सबसे बड़ी चीज़ है, हमने लास्ट इसके पहले देखा था, लास्ट अगर आपने लेक्चर देखा हो तो वहाँ पे एक टर्म था, हमारे दो टर्म थे, एक एंटीसीडेंट था, एक कॉन्सिक्वेंट था। फाइन, एंटीसीडेंट और कॉन्सिक्वेंट एक्चुअल में यहाँ पे यूज होंगे। हमने लिखा इम्प्लीकेशन की बात करते हैं, हमने लिखा ए इम्प्लीकेशन बी। ठीक है, इम्प्लीकेशन की बात करें, साइन यही था, हमने हमने देखा था साइन यही था। फाइन, तो ए इम्प्लीकेशन बी के अंदर क्या होता है, ये फर्स्ट पार्ट जो होता है, ये फर्स्ट पार्ट ऑफ एक्सप्रेशन हो गया, ये सेकंड पार्ट ऑफ एक्सप्रेशन हो गया। एक्सप्रेशन ये पूरी है। फर्स्ट पार्ट ऑफ एक्सप्रेशन को हम क्या कहते हैं, एंटीसीडेंट कहते हैं। फर्स्ट पार्ट ऑफ एक्सप्रेशन को हम क्या कहते हैं, एंटीसीडेंट कहते हैं। सेकंड पार्ट ऑफ एक्सप्रेशन को हम कहते हैं कॉन्सिक्वेंट। फर्स्ट पार्ट को एंटीसीडेंट, सेकंड पार्ट को हम क्या कहते हैं, कॉन्सिक्वेंट कहते हैं। ठीक है, अब देखते हैं इसका आउटपुट। मिनिमम दो इनपुट चाहिए होते हैं, मैक्सिमम इसके अंदर दो ही होता है। If the antecedent is false, क्या बोला है, अगर एंटीसीडेंट, एंटीसीडेंट का मतलब क्या हुआ, पहला statement is false, then output is what, true. कह रहा है कि भाई अगर एंटीसीडेंट फॉल्स है तो आउटपुट क्या देना, आउटपुट हमारा उस केस में ट्रू दे देना। ठीक है, And when both antecedent and consequents are true then result true. कह रहा है जब ये भी और ये भी दोनों ट्रू हो तो क्या देना, आप ट्रू दे देना। तीसरा false for all other combination. इसको लिख के समझते हैं। पहली कंडीशन क्या थी, एंटीसीडेंट हमारा क्या है, ट्रू है तो आउटपुट क्या आ जाएगा, सॉरी एंटीसीडेंट हमारा क्या है, फॉल्स है तो आउटपुट क्या आ जाएगा, ट्रू आ जाएगा। एंटीसीडेंट वन हुआ, कॉन्सिक्वेंट वन हुआ तो आउटपुट क्या आ जाएगा हमारा, ट्रू आ जाएगा। तीसरी कंडीशन क्या हो जाएगी, व्हेन कॉन्सिक्वेंट आपका, ये दो केसेस से बाकी सारे कॉम्बिनेशन के लिए हमारा क्या है, फॉल्स, अदर्स के लिए क्या आ जाएगा हमारा, फॉल्स आ जाएगा। Truth table बना के सीख लेंगे। एंटीसीडेंट क्या है, कॉन्सिक्वेंट क्या है, क्लियर है। एंटीसीडेंट क्या है, कॉन्सिक्वेंट क्या है, क्लियर है अच्छे से। Truth table बना के देख लेते हैं। ए है ये, बी है ये, जीरो जीरो वन वन, ये zero one zero one, fine. तो अभी ए इम्प्लीकेशन बी हमने लगाया, पहली condition antecedent is false, antecedent false है भाई, आउटपुट तुरंत हम लोग क्या दे देंगे बिना कॉन्सिक्वेंट को देखे। एंटीसीडेंट फॉल्स है तो बिना कॉन्सिक्वेंट के देखे हम आउटपुट क्या दे देंगे, वन। एंटीसीडेंट फॉल्स है बिना कॉन्सिक्वेंट के देखे आउटपुट क्या दे देंगे, वन। एंटीसीडेंट ट्रू हुआ तो इस केस में अब कॉन्सिक्वेंट देखना पड़ेगा, अगर कॉन्सिक्वेंट वन है तो आउटपुट वन आएगा, नहीं तो अदर्स वाली कैटेगरी में चला जाएगा। एंटीसीडेंट अगर वन है तो कॉन्सिक्वेंट भी क्या होना चाहिए, वन आना चाहिए। समझ में आ रहा है अब? लेकिन ऐसा है नहीं तो जीरो आ जाएगा। एंटीसीडेंट, एंटीसीडेंट वन है, कॉन्सिक्वेंट भी वन है तो आउटपुट क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा। फाइन, इतना अच्छे से क्लियर हो गया। तो ये बात किसकी थी हमारी, इम्प्लीकेशन की। ये बात किसकी थी हमारी, इम्प्लीकेशन की। बात करते हैं बाई कंडीशनल की। अब हम लोग बाई कंडीशनल की तरफ मूव करते हैं। इसके अंदर जो सिंपल सी कंडीशन आती है वो आपका रिप्रेजेंट किया जाता है इफ एंड ओनली इफ का यूज़ किया जाता है। इसके अंदर इफ एंड ओनली इफ का यूज़ किया जाता है टर्म्स के अंदर। क्या कैसे टर्म्स यूज़ होते हैं वो हम लोग आगे देखेंगे। ये आपका डबल हेड एरो होती है। इसके अंदर कैसी होती है, डबल हेड एरो होती है। A implication B requires minimum two input. ये क्या होता है इसके अंदर, requires minimum two input. If antecedent and consequent are equal then results true for all other cases false. क्या कह रहा है भाई कि आपका एंटीसीडेंट इज इक्वल टू क्या होना चाहिए, कॉन्सिक्वेंट। बाई कंडीशन में क्या कहता है, इक्विवेलेंस में क्या कहता है, एंटीसीडेंट किसके बराबर होना चाहिए, कॉन्सिक्वेंट के। देखते हैं, ए है, बी है, zero zero one one zero one zero one. A implication by conditional B दोनों इक्वल है, हाँ है, दोनों इक्वल है, नहीं है, दोनों इक्वल है, नहीं है, दोनों इक्वल है, हाँ है। तो ये कंडीशन बन जाती है आपकी किसकी, बाई कंडीशनल की। कोई भी दिक्कत हो प्लीज़ नीचे कमेंट कर दीजिए, बार बार पूछिए, मैं बार बार बताने को तैयार हूँ, बट प्लीज़ अच्छे से प्रिपेयर करिए क्योंकि ये सारे जो Topics हैं बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। नियर अबाउट आपका ट्वेंटी फाइव मार्क्स का वेटेज आता है। So fine, thank you.